नदी पार करनी है सहाब आईए आप लोग मेरी नाव में सवार हो जाएए मैं आपको नदी के उस पार पहुचा देता हूँ ठीक है अरे क्या हुआ हो लगता है नाव की नीचे कोई भारी चीज चक्राई है मैं जिन हूँ मैं शंक में कैप था लेकिन तुम्हारी नाव से टकराकर वो शंक तूट गया और अब मैं उस शंक से बहार आगया लेकिन तुम हमसे चाहते क्या हो तुम्हारी नाव में सवार ये तीन लोग एक एक करके इस नदी में कोई सामान फेगेंगे अगर मैं उस सामान को ढून लाया तो मैं फेखने वाले को मार दूँगा अगर मैं उस सामान को ढून पाने में नाकाम हुआ तो मैं उसका गुलाम बन जाओंगा मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है चलो मैं शहजादे जैसे दिख रहे इस नौजवान से शुरुआत करता हूँ मैं मुड रहा हूँ तुम जल्दी से कोई चीज नदी में फैको अगर फैकने में देरी की तो मैं तुमें मार दूँगा शट के मुताबिक अब मैं नदी में जाकर उस चीज़ को ढूनूँगा चो तुमने नदी में फैकी है मिल गई सुई तुमने ये सुई नदी में फैकी दी मैं इसे डून लाया हूँ शर्ट के मुताबिक अब तुम मरने के लिए तयार हो जाओ वैसे मैं तुम सब को एक साथ मालूँगा अब बारी तुम्हारी है तुम सफेड टोपी वाले नदी में कुछ फैको मैं पलट रहा हूँ शर्ट के मुताबिक मैं फिर से नदी में जा रहा हूँ अगर तुम्हारी फैकी हुई चीज लाने में नाकाम रहा तो तुम्हारा गुलाम हो जाओंगा वरना मरने के लिए तयार रहना मिल गई चिप तुम्हारी तुम्हारी सामने खड़ी है और तुम मुस्कुरा रहे हो तुम्हारी ये मुस्कुराट अभी खत्म हो जाएगी मैं पलट रहा हूँ तुम भी जल्दी से नदी में कुछ फैको तुम्हारा वाक्त खत्म हुआ अब मैं नदी में जाता हूँ और उसे ठून कर लाता हूँ अरे नदी में तो कुछ भी नहीं मिल रहा है पूरी नदी खंगाई डाली नेकिन मेदी में कुछ भी नहीं लगता है मुझे हार माननी पड़ेगी क्यों क्या हुआ मेरे आका मैं आपसे हार गया आज से मैं आपका गुलाम हुआ बताओ मेरे लिए क्या हुपम है मेरे आका सबसे पहले तुम ये वादा करो कि तुम इन दोनों को कोई नुक्सान नहीं पहुंचाओगे जो हुक्म मेरे आका मैं इनकी जिन्दगी बख्षता हूँ लेकिन मेरे आका मुझे ये तो बता दीजिये कि आखिर आपने नदी में क्या फेका था जिसे मैं ढून नहीं सका तुम अगर जिन हो तो हम तुम्हारे बाफ हैं मैंने नदी में डिस्प्रिन फेकी थी जो पानी में जाते ही घुल गई फिर तुम उसे कैसे ढून पाते बच्चू अब तुम हमारे साथ चलो चलो अब हम तुम्हें दिल्ली लिये चलते हैं दिल्ली में तुम्हें लिये बहुत काम हैं तुमसे देश हित में काम कराएंगे